तो हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel पे। तो जैसा कि सबसे पहली बात कि आजकल लोगों सबसे पहले YouTube पे जो वीडियो अपलोड करते हैं उसमें सबसे बड़ी दिक्कत आती है कि YouTube video को अपलोड करें तो कैसे करें। सबसे पहली बात तो कि अगर YouTube video को अपलोड करना है तो उसके हमेशा हर साल या कुछ साल में कुछ कुछ देर है ना, कुछ कुछ वक्त के बाद वो बदलते जाता है उसका। सबसे पहले तो अगर आप इसको सबको वीडियो अपलोड तो करना आती है, लेकिन सब कुछ करना कैसे वो नहीं पता रहता है कि टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन किस तरह से लगाना है। तो हम आज की इस वीडियो में बात करेंगे सब कुछ कैसे लगा और किस तरह से आप अपनी YouTube पे अपनी खुद की वीडियो को वायरल कर सके और व्यूज़ ला सके और कैसे सही तरीके से अपलोड किया जाता है। तो चलिए शुरू देखते हैं, चलिए हम दिखाते हैं आगे।
तो दोस्तों सबसे पहले आपको आ जाना है यूट्यूब पे। यूट्यूब खुलने के बाद आपको चले जाना है इस वाले आइकन पे जहाँ पे वीडियो पब्लिश हो रही। इसमें से आपको कोई भी वीडियो लेकर आपको क्लिक करना है, पब्लिक होगा तो आपको क्लिक करना है अनलिस्टेड पे। तो आपको अनलिस्टेड पे क्लिक करके अपलोड करना है, अपलोड। तो फिर अपलोड करने के बाद आप बैक आ जाइएगा। बैक आ जाने के बाद आप प्ले स्टोर में जाइएगा। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको सर्च करना है YT studio. YT studio search करने के बाद आपको इसे इंस्टॉल कर लेना है और अपने YouTube channel से आपको इसको लॉगिन कर लेना है। उसके बाद लॉगिन करने के बाद आप जाओगे, इसको खोलोगे। खोलने के बाद आपको जाना है मेरे दूसरे चैनल पे, आपको चले जाना है खोलने के बाद। तो जैसा कि मैंने एक वीडियो अपलोड किया था, तो आपको जो टाइटल रखना है यहाँ से आप टाइटल रख दो, जैसे कि मैंने रखा श्री भाई की पार्टी। तो आपको यहाँ पे टाइटल रखना है और यही टाइटल आपको कॉपी कर लेना है। कॉपी करके यहाँ पे आप पेस्ट कर दोगे, यहाँ पे आपको पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आप आओगे, आपको अपने उसमें जाना है, ये सब कॉपी कर लेना है।
फिर आपको टैग देना है, आप किस रिलेटेड से आप टैग देते हो तो आपको टैग देना है इसमें। तो आपको ऐसे करके टैग लगाना है। उसके बाद ये अनलिस्टेड पे होगा तो आपको इसे पब्लिक पे कर देना है। और आपको जो आपने टैग लगाया है उसे आप एक बार डिस्क्रिप्शन में भी वो सारे टैग लगा दो। और आप हैशटैग एक बार यूज़ करें, आप ये ध्यान रखें कि आप उसे 3 से ज़्यादा या 4 से ज़्यादा यूज़ ना करें। तो आपने हैशटैग लगा दिया, उसके बाद आपको टाइटल है तो टाइटल को यहाँ पर पेस्ट कर देना है। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना, बस सेव कर देना है। फिर आ जाना है आपको बैक में। तो बस हो गया, इतना ही करना है। वीडियो कैसा लगा देख के।
तो बस आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। सब्सक्राइब करना ना भूलें और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी क्लिक कर देना। बस thank you.